एग्जाम कोई भी हो, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में रखे मिलेंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। ये जो क्वेश्चन है ना, ये सभी के सभी क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में रखे मिलेंगे। हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के। करते हैं हम वीडियो को स्टार्ट। यदि आपको ऐसे ही सिलेक्टेड क्वेश्चन चाहिए जो आपके एग्जाम में फंस सकते हैं, gk स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी बिना देर के हुए सब्सक्राइब कर लो। आपको रोज प्रैक्टिस सेट पेपर मिलता है, जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और ये क्वेश्चन देखते हैं आप फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन कौन सही कर पाता है, आधे क्वेश्चन कौन सही कर पाता है आप में से, देखने की बात है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। पहला क्वेश्चन देखो, आईने अकबरी इसके लेखक कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगा लेना। तो आईने अकबरी के लेखक यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? Abul Fazl, option number C. ये आईने अकबरी के लेखक थे, option number C Abul Fazl प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें आपसे पूछा गया है अगले क्वेश्चन में कि निम्न निम्नलिखित में से किसका संबंध मुगल साम्राज्य से नहीं था? मुगल सम्राट नहीं था या मुगल साम्राज्य में जो भी थे राजा उनके बेटे नहीं थे। तो यहां पर आपको बता दें कि जो शेर शाह सूरी थे ये मुगल सल्तनत से संबंधित नहीं थे। शेर शाह सूरी ये मुगल साम्राज्य से संबंधित नहीं थे। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान असम में वैष्णव संप्रदाय के मुख्य समर्थकों में से एक था? तो असम में वैष्णव संप्रदाय के मुख्य समर्थक थे शंकर देव। ऑप्शन नंबर यहां पर भी शंकर देव जी ये असम में वैष्णव संप्रदाय के मुख्य समर्थकों में से एक थे। मुगल काल में संस्कृत से फारसी में अनुदित महाभारत को किस नाम से जाना जाता था? तो संस्कृत से फारसी भाषा में जो महाभारत को अनुदित किया गया था उसको रज्मनामा कहा जाता था। ऑप्शन नंबर सी रज्मनामा ये फारसी में महाभारत का अनुवाद है। निम्नलिखित में से किसने चार मीनार बनवाई थी? तो जो चार मीनार है इसको बनवाने का श्रेय जाता है कुली कुतुब शाह को। ऑप्शन नंबर एक कुली कुतुब शाह ने चार मीनार बनवाई थी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहां पर है? तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी इनकी दरगाह दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर बी दिल्ली में इनकी दरगाह स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। उन्नीस सौ चौबीस में कांग्रेस के बेलगाम सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है। तो कांग्रेस का जो बेलगाम सम्मेलन हुआ था उसमें कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में थे M K Gandhi ji. Option number C M K Gandhi ji right answer हो जाएगा। बेलगाम सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष थे।
निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा स्थापित किया गया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, गुलाम वंश स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी, गुलाम वंश कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा स्थापित किया गया वंश था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्राचीन पुस्तकों में से बाणभट्ट ने किस पुस्तक का लेखन किया है? तो यहाँ पर आपको जो प्राचीन पुस्तक दिख रही हैं, इसमें से बाणभट्ट के द्वारा लेखन किया गया है कादम्बरी का। ऑप्शन नंबर सी, कादम्बरी का लेखन बाणभट्ट ने किया है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी कादम्बरी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सिख धर्म के पांचवें गुरु इनमें से कौन थे? तो सिख धर्म के जो पांचवें गुरु थे वो थे आपके गुरु अर्जुन देव जी। ऑप्शन नंबर एक गुरु अर्जुन देव जी राइट आंसर हो जाएगा सिख धर्म के पांचवें गुरु। निम्नलिखित में से किस घटना से लॉर्ड कर्जन का संबंध है? तो लॉर्ड कर्जन का संबंध यहाँ पर आपको जो घटनाएं दी गई हैं उनमें से राइट आंसर हो जाएगा बंगाल का विभाजन। ऑप्शन नंबर बी, बंगाल के विभाजन से संबंधित है Lord Curzon. Option number B right answer है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पहला किला बनवाया था? तो सबसे पहला किला जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बनवाया गया था वो था आपका Fort Saint George. Option number यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। सेंट जॉर्ज किला सबसे पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में बनवाया था। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो पूना समझौता पर जो हस्ताक्षर हुए थे, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं 1932 में पूना समझौता पर हस्ताक्षर हुए थे। Option number D right answer है। मध्यकालीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित युग्म में से कौन सा युग्म सही है? तो मध्यकालीन भारत के संदर्भ में जो युग्म दिए गए हैं, दुआर्ते बारबोसा ये पुर्तगाल से संबंधित है। दुआर्ते बारबोसा ये पुर्तगाल से संबंधित हैं। किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा भारतीय शासन अधिनियम 1919, ऑप्शन नंबर बी। इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। दोस्तों आप क्वेश्चन देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। हमने आपके लिए यही जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, उसमें आ सकते हैं gk के क्वेश्चन, और हमने दस हज़ार क्वेश्चन तैयार कर लिए हैं। भारत के सभी एग्जाम में तीस साल से बार बार पूछे गए ये क्वेश्चन है। इसकी हमने बना ली है पीडीएफ। अब पीडीएफ क्या है, आप मोबाइल पर पढ़ सकते हैं किताब जैसे, पूरी पीडीएफ तैयार कर ली गई है। व्हाट्सएप पर आप सभी को पीडीएफ मिल जाएगी। दस हज़ार gk mcq है। सोचिए आपने दस हज़ार gk mcq लगा ली तो कितने शानदार आपके जो है gk gs हो जाएगा। ये pdf आप जो है तीन सौ रुपए की है, लेकिन सभी को निन्यानवे रुपए में भी दे रहे हैं। सिर्फ निन्यानवे रुपए में आप सभी को ये pdf मिल जाएगी। और फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर, और व्हाट्सएप पर आप pdf प्राप्त कर सकते हो। जो भी फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नहीं चलाता वो अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, कहीं से भी आप चाहें जहां से रिचार्ज कराते हैं वहां से पेमेंट करके प्राप्त कर सकते हो। आप सोचिए कि आपके मोबाइल रिचार्ज जो मंथली होता है उससे भी कम दाम में हम आपको दस हज़ार क्वेश्चन दे रहे हैं। ये आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, कहीं भी निन्यानवे रुपये में नहीं मिलेंगे ये दस हज़ार gk के क्वेश्चन। तो ज़रूर इसको लीजिए और अपनी gk स्ट्रॉन्ग कीजिए। जिसको भी चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर, ये नंबर आपको पूरे वीडियो भर शो होगा, आप कभी भी कॉल करके व्हाट्सअप करके संपर्क कर सकते हैं। कॉल ना उठाओ तो व्हाट्सअप कर लेना, ठीक है। बारहवीं सदी के कर्नाटक में वीरशैव डैश के अनुयायी थे। तो वीरशैव जो थे बारहवीं सदी के कर्नाटक में बसवन्ना के अनुयायी थे। Option number D Basavanna right answer है प्रश्न के लिए। प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे? तो प्राचीन भारत में सोलह शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे। ऑप्शन नंबर ए सोलह शक्तिशाली महाजनपद राइट आंसर है। लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? तो लाला लाजपत राय जी पंजाब नेशनल बैंक के संस्थापक थे। Option number A Punjab National Bank right answer है। हिंदू पौराणिक कथाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भगवान विष्णु के दस अवतारों में से एक नहीं है? तो भगवान विष्णु के दस अवतारों में से एक गरुड़ उनका वाहन था विष्णु जी का, उनका अवतार नहीं है। वराह अवतार, मत्स्य अवतार और कूर्म अवतार ये सही है। गरुड़ उनका वाहन था, अवतार नहीं है। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसको वेदांत कहा जाता है? तो वेदांत के नाम से जाना जाता है उपनिषदों को। ऑप्शन नंबर ए उपनिषदों को वेदांत कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसे लोकनायक के रूप से जाना जाता है? तो लोकनायक ये कहा जाता था जयप्रकाश नारायण जी को। जयप्रकाश नारायण जी को लोकनायक कहा जाता था। Option number D. Mohenjodaro किस नदी के तट पर स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो ये आपका सिंधु नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी सिंधु नदी राइट आंसर है प्रश्न के लिए। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ये उन्नीस सौ उन्नीस में इसका गठन किया गया था। ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ उन्नीस राइट आंसर है। चार महान सत्य की अवधारणा निम्नलिखित धर्मों में से किसकी है? तो चार महान सत्य की अवधारणा ये बौद्ध धर्म से संबंधित अवधारणा है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी बौद्ध धर्म की अवधारणा है चार महान सत्य। अठारह सौ अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन था? तो अठारह सत्तावन का भारतीय विद्रोह के दौरान बहादुर शाह द्वितीय ये मुगल सम्राट थे। ऑप्शन नंबर ए बहादुर शाह द्वितीय राइट आंसर है।
असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ था? तो असहयोग आंदोलन ये आपका 1922 में समाप्त हुआ था। Option number C right answer है। हैंगिंग गार्डन ऑफ बेबीलोन निम्नलिखित में से किस प्राचीन संस्कृति से संबंधित है? तो hanging garden of Babylon Mesopotamia की सभ्यता से संबंधित है। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी मेसोपोटामिया की सभ्यता राइट आंसर है। प्राचीन भारत में गांधार शैली की कला को किस वंश ने विकसित किया था? तो गांधार कला की शैली को कुषाण वंश ने विकसित किया था। ऑप्शन नंबर एक कुषाण वंश राइट आंसर है। स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम इनमें से क्या था? तो स्वामी विवेकानंद जी के जो गुरु थे वो थे Ramakrishna Paramahamsa. Option number C Ramakrishna Paramahamsa Swami Vivekananda ji के गुरु का नाम था। अगला क्वेश्चन देखिए, गुरु नानक देव का जन्म कहां पर हुआ था? तो गुरु नानक देव जी का जन्म तलवंडी में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी तलवंडी में गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था। Option number D right answer है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस को हरिपुर कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? तो हरिपुर कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में 1938 में सुभाष चंद्र बोस जी को चुना गया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। भारत में वास्तुकला की चार बाग शैली किसने प्रारंभ की थी? तो भारत में वास्तुकला की चार बाग शैली मुगलों ने स्टार्ट की थी। ऑप्शन नंबर डी मुगलों ने स्टार्ट की थी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस किसान विद्रोह में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भाग लिया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने बारदोली सत्याग्रह में भाग लिया था। Option number B Bardoli Satyagraha right answer है प्रश्न के लिए। जलियांवाला बाग नरसंहार हत्याकांड के खिलाफ किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि को त्याग किया था? तो अपनी नाइटहुड की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने त्यागी थी। Option number C Rabindranath Tagore ji ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्यागी थी। साम्राज्यवाद से पहले के काल में कैलिको के नाम से क्या जाना जाता था? तो कैलिको के नाम से कपास को जाना जाता था। ऑप्शन नंबर बी कपास राइट आंसर है प्रश्न के लिए। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कूट भाषा को समझने वाले कोड ब्रेकर के चित्र को बैंक ऑफ इंग्लैंड ने 50 पाउंड के नोट पर चित्रित करने का निर्णय लिया। उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था एलन ट्यूरिंग। इन्होंने क्या किया था कि जो कूट भाषा थी, कोड था, उसको समझ लिया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, जिससे इंग्लैंड को फायदा हुआ और इनको 50 पाउंड के नोट पर इनका चित्र अंकित किया गया, चित्रित किया गया। फ्रांसीसी शासन के 280 वर्षों के बाद उन्नीस सौ चौवन में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का केंद्र शासित प्रदेश बन गया था? उन्नीस सौ चौवन में पौंडीचेरी, यहां पर 280 साल तक फ्रांसीसियों ने शासन किया और उसके बाद भारत का केंद्र शासित प्रदेश इसको बनाया गया। पौंडीचेरी या पुडुचेरी राइट आंसर है। बौद्ध भिक्षुओं के लिए निर्मित लोमा ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? तो बौद्ध भिक्षुओं के लिए जो लोमा ऋषि गुफा बनाई गई थी, ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये है बिहार में। ऑप्शन नंबर बी बिहार इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। हैदराबाद राज्य के संस्थापक कौन थे? तो हैदराबाद राज्य के संस्थापक थे आपके Nizam ul Mulk Asaf Jah. Option number A Nizam ul Mulk Asaf Jah right answer है। भारत का राष्ट्रीय प्रतीक डैश में स्थित मौर्य स्तंभ से लिया गया है। तो भारत का जो राष्ट्रीय प्रतीक है सारनाथ में स्थित मौर्य स्तंभ से लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी सारनाथ स्थित मौर्य स्तंभ से राष्ट्रीय प्रतीक लिया गया है। किस क्रम में महात्मा गांधी ने सत्याग्रह आंदोलन आयोजित किए थे? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह आंदोलन जो आयोजित किए गए थे ये चंपारण सबसे पहले, उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह, फिर रोलेट, उसके बाद Dandi march. Option number A सही आंसर हो जाएगा। चंपारण, चंपारण के बाद खेड़ा, खेड़ा के बाद रोलेट, रोलेट के बाद डांडी मार्च, ये उसका सही क्रम है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित प्रसिद्ध स्मारकों में से किसको पैलेस ऑफ विंड्स कहा जाता है? तो पैलेस ऑफ विंड्स, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, हवा महल को पैलेस ऑफ विंड्स कहा जाता है। Option number B Hawa Mahal right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट को दरवेश या जिंदा फकीर के नाम से जाना जाता था? तो दरवेश या जिंदा फकीर ये कहा जाता था औरंगजेब को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए औरंगजेब राइट आंसर है प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा अखबार लाला लाजपत राय द्वारा शुरू नहीं किया गया था? लाला लाजपत राय, राय द्वारा शुरू नहीं किया गया था पूछा गया है। तो यंग इंडिया ये लाला लाजपत राय जी ने शुरू नहीं किया था। द पीपल, द पंजाबी और रीजनरेटर ऑफ आर्यावर्त ये उन्होंने चालू किए थे। अकबर के शासन के दौरान सैन्य कमांडरों को डैश के नाम से जाना जाता था। तो अकबर के शासन के दौरान जो सैन्य कमांडर हैं उनको जाना जाता था फौजदार के नाम से। <clears throat> ऑप्शन नंबर डी फौजदार कहा जाता था। Option number D right answer है। किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में अंग्रेजों ने पैरामाउंटसी की नीति को अपनाया? तो पैरामाउंटसी की जो नीति है इसको लॉर्ड हेस्टिंग के समय अपनाया गया था। Option number B Lord Hastings right answer है। प्लासी की लड़ाई डैश के बीच लड़ी गई थी। तो प्लासी की जो लड़ाई हुई थी ये सिराज उद्दौला और ब्रिटिश सेना के बीच में लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर बी सिराज उद्दौला और ब्रिटिश सेना राइट आंसर है। निम्नलिखित प्राचीन सभ्यताओं में से सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है? तो यहाँ पर आपको जो प्राचीन सभ्यताएं दी गई हैं उसमें से सबसे बड़ी सभ्यता है सिंधु घाटी की सभ्यता। ऑप्शन नंबर सी सिंधु घाटी सभ्यता राइट आंसर है। राजघाट डैश का स्मारक है। तो राजघाट ये महात्मा गांधी जी का स्मारक है। Option number A Mahatma Gandhi ji right answer है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन सा ब्रिटिश अधिकारी जिम्मेदार था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जनरल डायर जिम्मेदार था। Option number A general O'Dwyer general Dyer right answer है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? तो कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन 1920 में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था। ऑप्शन नंबर डी नागपुर अधिवेशन 1920 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शिवाजी पर पेशवाओं की विजय के बाद मराठा साम्राज्य की राजधानी क्या बनाई गई? तो शिवाजी पर पेशवाओं की विजय के बाद मराठा साम्राज्य की जो राजधानी बनाई गई थी ये थी आपकी Poona, option number A, Pune या पूना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ज्योतिबा फुले के द्वारा जो है लिखी गई है? यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपको बताना है। तो ज्योतिबा फुले जी के द्वारा गुलामगिरी पुस्तक लिखी गई है, ऑप्शन नंबर बी गुलामगिरी पुस्तक ये ज्योतिबा फुले जी के द्वारा लिखी गई है। सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? तो सोमनाथ मंदिर ये आपका गुजरात राज्य के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर बी गुजरात राज्य के तट पर स्थित है सोमनाथ मंदिर। अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 किस आयोग की रिपोर्ट पर आधारित था? तो अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 मेकाले का मिनट पर आधारित है, ऑप्शन नंबर बी मेकाले का मिनट राइट आंसर है। किस लड़ाई के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय राज्यों में निवासी नियुक्त करना शुरू किया था? तो भारतीय राज्यों में निवासी नियुक्त करना बक्सर की लड़ाई में नियुक्त किया था, ऑप्शन नंबर यहां पर सी बक्सर की लड़ाई राइट आंसर है प्रश्न के लिए। भारत में पहला मुगल सम्राट कौन था? तो भारत में सबसे पहला मुगल सम्राट था Babur, option number B Babur right answer हो जाएगा। सारनाथ में पाए जाने वाले मौर्य स्तंभ शीर्ष को किसके नाम से जाना जाता है? तो सारनाथ में पाए जाने वाले मौर्य स्तंभ शीर्ष को सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष राइट आंसर है। डैश को अंबा विलास के नाम से भी जाना जाता है, तो अंबा विलास के नाम से मैसूर महल को जाना जाता है, option number A Mysore Mahal right answer है प्रश्न के लिए। गुजरात के उस आखिरी हिंदू राजवंश का नाम क्या था जिसका शासन चौदह सौ, बारह सौ चवालीस से तेरह सौ चार तक चला? तो गुजरात का वो आखिरी हिंदू राजवंश था आपका वाघेला राजवंश, ऑप्शन नंबर यहां पर ए वाघेला राजवंश राइट आंसर है। पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डी गामा की मृत्यु 1524 में कहां पर हुई थी? तो वास्को डी गामा की मृत्यु 1524 में कोच्चि में हुई थी, option number C Kochi right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। 1527 ईस्वी में खानवा के युद्ध में राणा सांगा को किसने हराया था? तो 1527 ईस्वी में खानवा के युद्ध में राणा सांगा को बाबर ने हराया था, option number D Babur right answer है। निम्नलिखित प्रसिद्ध व्यक्तियों में से भूदान और सर्वोदय आंदोलन के लिए किसे जाना जाता है? तो भूदान और सर्वोदय आंदोलन के लिए आचार्य विनोबा भावे जी को जाना जाता है, option number A Acharya Vinoba Bhave ji right answer है। किसे भारत के लोह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है? तो भारत का लोह पुरुष कहा जाता है वल्लभ भाई पटेल जी को, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को भारत का लोह पुरुष कहा जाता है। गांधी द्वारा सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की गई थी? तो गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह सभा की जो स्थापना की गई थी 1919 का समय था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी 1919 राइट आंसर है। लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने कराया था। Option number B Aurangzeb right answer है। ऋग्वैदिक काल में आर्यनी किस की देवी थी? तो ऋग्वैदिक काल में आर्यनी जो थी ये आपकी वन की देवी थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी वन की देवी राइट आंसर है। किस महल को डच पैलेस के रूप में जाना जाने लगा? तो डच पैलेस के रूप में मट्टनचेरी महल को जाना जाता था। Option number C Mattancherry Mahal right answer है। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, बाल गंगाधर तिलक द्वारा होम रूल लीग कब शुरू किया गया? बाल गंगाधर तिलक द्वारा होम रूल लीग कब शुरू किया गया? बाल गंगाधर तिलक द्वारा होम रूल लीग कब शुरू किया गया?